सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशिल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन लिए बीते कुछ दिनों से घाटी में आतंकी लगातार पुलिस कर्मियों को मार रहे हैं और ये सिलसिला करीब दो साल से जारी है पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है जम्मू कश्मीर में वो आतंक को शेह दे रहा है आखिर कब तक हमारे जवान मारे जाएंगे कब तक पाकिस्तान बरबरता करता रहेगा पाकिस्तान के सैनेकों द्वारा बीएसेफ जवान की बरबर हत्या के बार जम्मू कश्मीर में आतंकियों ने कायराना हरकत की है भारतिय सेना और पुलिस के आपरेशन से बौकलाए देशत गर्दों ने शुक्रबार को शोपिया जिले में तीन पुलिस कर्मियों को अगवा कर उनकी हत्या कर दी पुलिस कर्मियों के सर्च आपरेशन के दौरान तीनों शर्फ कापरन गाउं से एक किलोमीटर दूर वागम शेतर से मिले पुलिस ने मुरतकों के पहचान कॉंस्टेबल निसार एहमद और दो इस्पेशल पुलिस आफिसर फिर्दोस एहमद और पुलवन सिंग के रूप में की है पुलिस ने बतागुंड गाउं के लोगों ने आतंकियों का पीछा किया और उनसे पुलिस कर्मियों को अगवा नहीं करने के अपील की लेकिन आतंकियों ने हवा में फाइरिंग कर गाउंवालों को धंकाया गावबालों ने बताया कि आतंकियों ने इलाके की नदी पार की और पुलिस कर्मियों को गोली मार दी निसार एहमद आमड पुलिस के साथ काम कर रहे थे आतंकियों ने एक पुलिस कॉंस्टेबल के भाई को भी अगवा किया था लेकिन बाद में छोड़ दिया कश्मीर जोन पोलिस ने ट्वीट कर तीनों पोलिस कर्मियों को शुर्धानजली दी है कश्मीर पोलिस ने अपने तीन बहादूर जवानों की हत्या की निंदा करते हुए इसे अमानविय प्रत्य कहा और कहा कि दोश्यों को बक्षा नहीं जाएगा इस तरह के जो तीन लोगों को तीन हमारे कुलीग हैं जिनकी शाहदत रही है और आपने जैसे देखा उनका रित लेंगा पर हुआ हमें अशुर करते हैं कि जो कानून के दाएरे में जो भी होता है that action we will take and also it is a very unfortunate incident we thank the people also some of the people who came forward and tried to protect these boys so at this stage we can only tell you the investigation is on and we shall bring the accused to the justice हैरानी की बात ये है कि हिजबुल आतंकी रियास नाइकु ने चार दिन पहले ही एक आडियो जारी का रिस्थानिय पुलिस वालों को धमकाया था लेकिन बावजूद इसके सुरक्षा कर्मी कुछ ना कर सके धमकी देने वाले आतंकी ने पुलिस और सेना की नौकरी चोड़ने की धमकी देते हुए नौकरी चोड़ने का सुबूत इंटरनेट पर अपलोड भी करने को कहा था और अंजाम भुगत्तें की चेतावनी दी थी वहीं तीन पुलिस कर्मियों की हत्या के बाद घाटी में खौफ का महौल है येरो रिकोर्ट एमिट वर्नी जा सवाल वही है आखिर कब तक आतंकियों की काराना हरकत के बाद पुरा देश गुस्से में है और सरकार पर दबाव बढ़ता जा रहा है कि वो आतंकियों के खिलाफ कड़ी कारवाई करें क्योंकि आतंकी सीमा पार की शेहसे जम्मु कश्मीर में देशत ठेला रहे हैं जम्मु कश्मीर में तीन पुलिस वालों की हत्या के बाद लोग गुस्से में है आतंक बादयू किस काराना हरकत को लोग भहशिपन करार दे रही है और इसके बीचे पाकिस्तान की साज़िश बता रही है किस तरह पुलिस के ज़वानों को निशाना बनाया गया और इंट जवानों के परिवार वाले मातंग बना रही है लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठाया जा रहा है लोगों के गुस्से का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो पाकिस्तान पर कारवाई चाहते है नहीं जब मुकश्मीर के नेता भी पुलिस्वारों की हत्या को बहशी पन करार दे रहे है तेन पुलिस करमियों को जो अगवा किया गया था उनको मौत के घाट उतार दिया है अतंक वादियों ने और बहुत ही बहरामी के साथ जो है उनकी जान ली गयी है दो दिन पहले भी बॉर्डर्स के उपर एक जवान को गोलियों से जो है वो पहले चली किया फिर उसका गला काट दिया गया था और बहुती वैशियाना तरीके से उसकी भी जान ली गई थी ये हरकते जो है ये नाकाबले बरदाशत है और यहां जमु किश्मीर की इंतिजामिया को यहां की गवर्नेंस को और केंदर सरकार को जवाब देना होगा और अब इस से जादा लोग बरदाशत करने के लिए तयार नहीं है मिस्टर मोदी आपको जो आपके बड़े बड़े नारे हैं एक सर के बदले में दस सर और यह कहते थे कि कोई आँख उठा के देखने की बात नहीं करेगा 56 शिना आज आपका लोग देखना चाहते हैं क्योंकि लोग जो है वो बहुत आहत हैं और गुशेल है वही बीजेपी नेता कवीम्र गुप्ता ने इस घटना को दुगदाई बताया उन्होंने कहा कि केंड़ी सरकार आतंपादियों पर कारवाई कर रही है जिससे वो बौक लागए हैं और इस तरह की हरकत कर गभी है हिंद पाक के आपस की रंजिश जो है आपस के नफरत जो है उसमें फस गए हैं और मुकामी पुलीस होने के नाते इसने जो काम सर अंजाम दिया है लोगों की हिपाज़त भी की है और एक किर्दार अदा किया है जो हमारी दिफाई फोज है या नीम फोजी दस्ते हैं उनको जादेती करने से कई एक वक्त रोका भी है और इस सिलसले में उन्होंने इन से दुश्मनी भी ली है क्योंकि उन्होंने इनके खलाफ F.I.R. दरश किये हैं जो F.I.R के वज़े से उनकों निर्चियां लगी हुई है और जो फोज है उन्होंने कोट में भी इसके बारे में कोई अपील किये मेरे खाल से सुप्रीम कोट के बारे में इसलिए इनका इनका इनकी जान जाना ये भी हो सकता है कि इनका होसला पस्त किया जाए मुकामी आबादी है सब चीज जानती है और इहें के रहने वाले हैं होसला पस्त किया जाए मेराजी की पूर्व सीयम महभुबा मुफ्ती ने ट्वीट कर लिखा कि तीन पुलिस कर्ण्यों की हथ्या किये जाना कापी दुगदायक है साथ ही लिखा कि केंद्र सरकार जिस दरह से घाटी में सक्त पॉलिसी अपना रही है यह उसी का असर है कॉंग्रेस निटा कपिल सिबल ने कहा कि जम्मू कश्मीर में हमारे सुरक्षा बल मारे जाने हैं हमारे जवानों की सुरक्षा होनी चाहिए और जो भी इसके लिए दोशी है उनके साथ वही होना चाहिए पॉल प्रिए जिटा के जम्मू कि जम्मू को अधर्वाद को बरदाश है तो यह उनकी आखरी वलती है पाकिस्तान ने आतंगवाद से तोबा नहीं करना जब तक क्या बात्चीत होगी लेकिन जब भी पाकिस्तान को आइना दिखाने का काम जब होता है उस मौके पर हम उसको चूकते नहीं हैं हमने पाकिस्तान को आइना दिखाया है और दिखाएंगे पाकिस्तान जिस भाशा में समझता है उस भाशा में उसको समझाएंगे पाकिस्तान बार बार काराना हरकत कर रहा है ऐसे में पाकिस्तान के पिधान मंत्री इमरान हुसेन की जिठी के बाद विदेश मंत्री स्तर्व की जो बात चीत होने वाली थी उसे भारत में रद्द कर दिया है कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के दोगले चहरे की वज़े से भारत में अदम खाया है